भाजपा पश्चिम मंगाल में अपनी जड़े जमाने की पुर्जोर कोशिशे कर रही है पिछले में धान सब्सक्राइब चुनाव में दोजार इकीस में उसने बहुत कोशिशे की पी-म नरेंद्र मोधी, यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदितनात और अमिश्ट्रा सहीद भाजपा के तमाब दिगचनेताओं ने जम कर चुनाव परचार किया था बावजूद इसके भाजपा 77 सीटों पर ही सिमट गई थी इसके लावा हालिया लोगस्वबा चुनाव में भी बीजेपी दीदी के आगे बेदम साबित हुई है अब जब दीदी के आगे बीजेपी लगातार बौनी साबित हो रही है तो हर तरकीद तो अपनानी पड़ेगी तो दुरसल संदेश खाली और ट्विनी डॉक्टर किरेप के बाद हत्या से जो माहौल बनाया गया है बीजेपी के जरीए वो सियासी साज़िश का ही नतीज़ा है जिसे आम तोर पर सियासत में जायज मना चाता है क्योंकि इसमें कोई दोराए नहीं कि तमाम लाशों पर पाउं रखकर ही सियासी कुर्ची नसीब होती है अब दीदी के बंगाल में तो सियासी बवाल मचा हुआ है उसकी वज़ाए दोहजार चबवीस में होने वाला बंगाल एलेक्शन जिसको लेकर बीजेपी ने दो साल पहले से ही माहौल बनाना शुरू करतिया है जब बीजेपी को चाहिए था कि वो अपने मॉडल को यानि केंदर में बनाए गए केंदर में खिये गए अपने विकास मॉडल को सामने प्रॉजक्ट करे बंगाल के जुनता की लेकिन ऐसा ना करके बीजेपी ने नफरत और हिंसा के राजमीती के जरिए बंगाल में दीदी को नीचे करने की कुशिशे शुरू करती है और जनता में ये मैसेच और माहौल बनाने की कुशिश है कि दरसल दीदी के बूते अब बंगाल में कुछ रहा नहीं है अब इसके जवाब में दीदी ने क्या कुछ कहा है सुन लीचे नर्थीष्टो थेमें थागवेना उत्तर पोजेशो थेमें थागवेना बियारो थेमें थागवेना जार कंडो थेमें थागवेना उरिश्वाव थेमें थागवेना और दिल्लियो थेमें थागवेना अपना च्याठ्टा आमना ट्लो मलो कोड़े दो बो